हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मसाले वाली पूड़ी, उसके साथ में बनाएँगे Aloo Tamatar Ki Sabzi। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएँगे आलू की सब्ज़ी। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं सात मीडियम साइज़ के आलू। हम इसे बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक प्रेशर कुकर। उसमें डाल देंगे अपने आलूओं को। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। अब हम अपने कुकर की लीड लगा लेंगे और इसे चार से पाँच विसल लगा के बॉईल कर लेंगे। ये देखिए हमारा आलू है वो बॉईल हो चुका है। अब हम इसके छिलके निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने अपने सारे आलूओं के छिलके निकाल लिए हैं और इसे कट कर लिया है। अब इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है सात मीडियम साइज़ के टमाटर और यहाँ पे ली है मैंने पाँच से छः हरी मिर्च। अब मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कढ़ाई, उसमें डाल दिया एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे सरसों के दाने या राई दाने और इसे हम अच्छे से चटकने देंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी हरी मिर्च को। इसे भी हम रेड होने तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हमारी हरी मिर्च है वो रेड हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने टमाटर को। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे वन टेबलस्पून हल्दी powder, one by four tablespoon तीखा लाल मिर्च, वन टेबलस्पून नमक। आप नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे वन टेबलस्पून हींग। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसे ढक देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे पका लेंगे। ये देखिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। मैंने दो से तीन बार चम्मच चला लिया था। हमारे टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। फिर से हम अच्छे से चम्मच चला लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपने आलूओं को। इसे भी हम मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे।
और एक से दो मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पे भून लेंगे। ये देखिए, हमें ऐसे ही चम्मच चलाते हुए भूनना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। यहाँ पे मैंने टोटल तीन कप पानी डाला है। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसमें बॉयल आने देंगे। ये देखिए, हमारी सब्जियों में बॉयल होना शुरू हो गया है। अब हम इसे फिर से ढक देंगे और 10 से 12 मिनट के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। ये देखिए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। हम इसे एक से दो मिनट के लिए फिर से हाई फ्लेम पे पका लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरा धनिया। तो ये देखिए, हमारी Aloo Tamatar Ki Sabzi बिल्कुल रेडी है। धनिया को भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अब मसाला पूड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो कप गेहूँ का आटा। इसमें हम ऐड कर देंगे टू टेबलस्पून सूजी, साथ ही ऐड कर देंगे थ्री टेबलस्पून बेसन। अब हम इसमें ऐड कर देंगे one by four tablespoon मिर्च, तीखा लाल मिर्च लेंगे। साथ ही ऐड कर देंगे one by four tablespoon हल्दी, one by four tablespoon नमक। और अब हम इसमें ऐड कर लेंगे वन टेबलस्पून अजवाइन। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे one and half tablespoon कसूरी मेथी। इसे हम अच्छे से रब कर लेंगे हाथों से और इसे डाल देंगे। अब अपने मसालों को आटे के साथ अच्छे से मिला लेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे टू टेबलस्पून तेल। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। अब हाथों की हेल्प से भी इसे अच्छे से मिला लेंगे और हम इसमें ऐड कर देंगे पानी।
और अपना डो तैयार कर लेंगे। हमें टाइट डो लगाना है। ये देखिए हमारा टाइट डो रेडी है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। ये देखिए 15 मिनट हो चुके हैं, हमारा डो बिल्कुल रेडी है। अब मैंने यहाँ पे ले ली है लोई, उसमें लगा लिया तेल, इसे हम बेल लेंगे। हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। ये देखिए हम इसे ऐसे ही बेल लेंगे। ये ले ली है मैंने कढ़ाई, इसमें डाल दिया है तेल। हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें डाल देंगे अपनी पूड़ी को और इसे हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इसे अच्छे से दबाते हुए हम फ्राई कर लेंगे और पलट लेंगे। साथ ही डाल देंगे अपनी दूसरी पूड़ी को भी, उसे भी मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। तो ये देखिए हमारी पूड़ी ये वाली रेडी है, इसे हम निकाल लेंगे और अपनी दूसरी पूड़ी को भी हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारी मसाला पूड़ी बिल्कुल रेडी है। ये मैंने थाली में ले ली है मसाला पूड़ी, साथ में ले लेंगे Aloo Tamatar Ki Sabzi. ये ले लिया है मैंने बूंदी का रायता। इसमें हम स्प्रिंकल कर लेंगे तीखा लाल मिर्च और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, और साथ में ये ले लिया है मैंने सलाद। तो आप भी मेरे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.